वीटी बुलिटिन स्पॉंसर बाई उत्तम सिंग अकाड़मी रीवा नमशकार विंद्या टाइम्स में आपका स्वागत है और आपके साथ मैं श्रया हाजर हैं आज की बुलिटिन की खबरों के साथ पहली खबर की बात करते हैं कोरोना वाइरस का नया रूप ओमी क्रोन वेरियंट के दस्तक के बाद खत्रा बढ़ गया है हर दिन इसको लेकर चेतावनी मिल रही है और इस बीच मधिप्रदेश में भी केसिस बढ़ते जा रहे है मधिप्रदेश में इन दिनों कॉलेजों में होने वाली परिक्षाई भी चर्चा का विशे बनी हुई है चात्रों में एक तरफ जहां अस्मंजस था कि परिक्षा ओफलाइन होगी या ओनलाइन इस बीच विश्व विद्याले ने ओफलाइन बोर्ड में परिक्षा कराई जाने के निर्देश दे दिये हैं इस निर्देश के बाद सैकडो चात्रों का विरोध भी देखने को मिल रहा है चात्रों का कहना है कि संक्रमण का खत्रा अभी कम नहीं हुआ है और और ऑफलाइन मोर्ड में परिक्षा एज़ित करना उनके लिए खत्रा साबित हो सकता है रिवजले में आज ग्यापन पत्र के माधियम से विश्व विद्याले अंतरगत्व भins शास्के महाविद्याले के शात्रों ने विश्वविद्याले में एकठा होकर अवदेश प्रताप सिंग विश्वविद्याले की कुलपती डॉक्टर राजकुमार आचारे को ग्यापन सौपा है और इस ग्यापन के माध्यम से ओनलाइन प्रणाली यानि ओपन वुक्स सिस्टम से परिक्षाय संचालित करने की मांग की है उनका यह भी कहना है कि अगर उनकी मांगों को स्वीकार नहीं किया जाता है तो आगे चल कर उग्र अंदोलन करने के लिए भी छात्र चात्राएं बाद होंगे जिसके जमदारी प्रशासन की होगी इस पूरे मामले में विश्व विद्याले की कुलपती डॉक्टर राजकुमार आचारे ने चात्र चात्राओं की मांग को उच्च कारियाले तक पहुंचाने का आश्वासन भी दिया है रिवा में तीसरे दिन भी जूनियर डॉक्टरों की हरताल जारी रही पिछले दो दिनों से जूड़ा अपनी मांगो को लेकर विरोध कर रहे हैं और अब तीसरे दिन भी हरताल जारी है रिवा में आज जूड़ा ने रिक्षार ओपन करके सरकार को नवजीवन का संदेश दिया डॉक्टरों की भरती नीट काउंसलिंग 2021 ऐसी तमाम मांगों को लेकर जूड़ा हरताल पर है पहले भी जूणीयर डॉक्टरों की हरताल प्रदेश में हो चुकी है जिससे अस्पटाल व्यवस्ता पर काफी असर पड़ा और इस बार भी अस्पटाल व्यवस्ता चर्मरासी गई है जूड़ा डॉक्टरों की हर्ताल का मरीजों पर असर पढ़ रहा है इलाज के लिए मरीज भटक रही है जूनियर डॉक्टर्स के या कहना है कि पहले भी हर्ताल के माध्यम से सरकार को अफगत कराया गया था लेकिन सरकार दुआरा कोई ठोस कदम नहीं उठाये गया अब फिर से हर्ताल के माध्यम से विरोध जताय जा रहा है और अपनी मांगो को लेका जूड़ा लगातार अड़े हुए है जैसे कि हमारी स्ट्राइक चल रही है हमने सरकार से मांगे रखी थी कि हमको नए डॉक्टर्स चाहिए तो उसी के सिलसिले में जारी रखने के लिए हमने आज व्रक्षा रोपन का काम रखा है जैसे कि नवजीवन को जगाता है और इसके आगे का आपको ये बताएंगी पिछले पांच दिनों में जो कोरोना है कोरोना के केसे हैं वो लगातार बढ़ते जा रहे हैं और डबल हो चुके हैं तो आगे आने कि इस्तिती कितनी भयाव है इसका कोई अनुमान नहीं लगा सकता व्रक्ष एक तरीके से संकेत होता है नई उमीद का हमने रख्षा रोपन इसलिए किया है ताकि हम एक उमीद के साथ कह सके अभी जैसे बात चल रही है शाशन सतर पर भी तो आगे बात थोड़ी बड़ी है हमें उमीद है कि आज शाम तक थोड़ा कुछ संदेश आएगा कि इस मामले में कुछ बात हो और बात आगे बड़ी अब की सिस्टाइट से लोगों को जो मरीजों firm को भी नुकसान हो जुड़ा कि देखिए मरीजों को junior doctors नहीं जा रहे लेकिन जो इसार है और गूठ्सर काम कर रहे हैं तो उसका पूरा किया जाए और ताकि ये हम अस्पताल की जवस्ताओं को अभी तक जूटा डाक्टर ही समालते आएं ये किसी छीपा नहीं है जब आप लोगों के अलग हो जाने के बाद क्या इस्तिती होगी है इससे आप लोग क्या सरकार जानती है इस बाद से अवगत है कि जादा दिन कंटीनू ना रखना पड़े आज रीवा के कॉफी हाउस में मौगंज से पूर्विधायक लक्षमिंतिवारी ने प्रस्वार्ता का आयोजन किया इस प्रस्वार्ता में प्रदेश में होने वाले त्रीस्तरी पंचाय चुनाव को लेकर चर्चा की गई पत्रका की आर्मे सरकार द्वारा जमा कराये गया अगर चुनाव प्रक्रिया में रोक लग गई वसमेधानिक कर दिया गया तो चुनावी तैयारी में तमाम उमीदवार का खर्च होने वाली राशी के जिम्मेदारी कौन लेगा उन्होंने कहा कि वरतमान इस्तिती में OBC वर्ग के आरक्षन पर सत्ता वा विपक्ष राजनीती कर रही है प्रदेश के मुख्या ने कहा था कि बगैर OBC के चुनाव संपन्य नहीं होंगे वही अब वह कोट में जाने की बात कर रहे है साथे विपक्ष भी कोट में जाने की बात कर रहा है इससे सबसे ज़्यादा असर उमीद तक आयोजन किया गया जिसमें भारती जनता युवा मोचा के प्रदेश को शाध्यक्ष एवं जिलाध्यक्ष उपस्थित रहे इस पत्रकारवारता के माधियम से अटल विहारी वाजपई की जन्म जयनती स्वामी विवेका नंदी की जयनती को सुशासन देवस और युवा द जन्म जयनती पर रिवा जिले में पांच किलो मीटर की युवा मैराथॉन स्पर्धा का आयोजन किया जाएगा और इन दोनों कारिक्रमों के माधियम से सुशासन दिवस और युवा दिवस मनाया जाएगा कोरोना संक्रमर से भशने के लिए प्रदेश सहित सीधी जिले में वैक्सीन नेशन का विशेश महा अभियान चलाया जा रहा है संक्रमर के प्रभावी रोक थाम के लिए सुरक्षा का वच्यानी COVID-19 की वैक्सीन हर किसी को लगाना अनिवार है इस बीच सीधी में शासंद्वारा अभियान चलाकर 18 वर्ष से अधिक के सबी व्यक्तियों को कोरोना की वैक्सीन लगाने का अभियान चल रहा है सीधी कलेक्टर द्वारा टीका करण को गती देने के लिए लिस्ट के आधार पर सभी पात्रों व्यक्तियों को शक्त प्रतिशत टीका करण के लिए अधिकारियों की डियूटी लगाए गई सभी नोडल अधिकारियों द्वारा सतत रूप से टीका करण की निगरानी की गई जिससे सकारात्मक परिणाम भी देखने को मिले अभियान के अंतरगत बुधवार को जिले में 200 वैक्सिनेशन सेंटर पर टीका करण हुआ और जानकारी के अनुसार लगभग 20 हजार से अधिक व्यक्तियों को टीका लगाया गया जिलाटी का करण अधिकारी डॉक्टर नागेंद्र विहारी दुवे ने बताया कि जिले में 22 दिस्टंबर की स्थिती में भारस सरकार के कोवन पोर्टल पर एंट्री के अनुसार अब तक 13,35,000 से अधिक डोज लगाया जा चुके हैं साथ लाख व्यक्तियों को प्रथम डोज तथा 6,35,000 से अधिक लोगों को दोनों डोज लगाय जा चुके हैं सीदी सी अभिलाश मिश्टरा की रिपोर्ट बात करते हैं बुलिटन की आखरी खबर की शैडोल जिले के जनपत पंचायत बुढ़ार अंतरगत ग्राम पंचायत टिकुरी से एक ऐसा मामला सामने आया जिसमें उम्मीदवार के प्रस्तावक को जैदपूर विदानसभा भाजपा विधायक के पती वा उनके साथियों पर किटनाप करने का आरोप लगा है जो कि सर्पंच पत के दावेदार भी हैं विधायक पती ने उनके उपर लगे सभी आरोपो को सीरे से खारिस करते हुए शड़ेंद्र कर चुनावी रंजुष बताया है जिसे अब कॉंग्रेश आड़े हाथो लेते हुए चुनावी मुद्दा बना रही है जनपत पंचायद बुढ़ार अंतरगत ग्राम पंचायद ठिकुरी टोला निवासी रामप्रसाद सिंग सर्पंच पत के उमीदवार पूरण सिंग के प्रस्तावक है जिनोंने कॉंग्रेशियों के साथ तैसील कारेले पहुँच रटर्निंग ऑफिसर पंचायद चुनाव रखने का आरोप लगाया है साथ ही उनका अभी आरोप है कि बबवा सिंग जबरन मुझसे एक स्टाम पेपर में दस्थकत कराकर उसका गलत उप्योग किया गया है प्रस्तावक राम प्रसाद सिंग ने मांग की है कि इस कृति को करने वाले पर उचित कारवाही की जाए वह कि गाउ में आपसी सहमती से मुझे सरपंच पत के लिए निर्विरोध सरपंच पत के लिए चुनने का निरने लिया गया है और उनके उपर अनरगर आरोप लगवा रहे हैं इस मामले में बुढहार तैसीलदार मिनाक्षी बंजारे का खहना है कि निर्वाचन नियमों के अ नापिंग करने के मामले में कुछ भी नहीं कहते हुए रहने शिकायत दर्ज कराई गई है और जार्च के बाद मामला स्वष्ट होने की बात कही गई है शैडोल से पंकज राओ की रिपोर्ट जरूरी जानकारी से घर में था खेट से घर गया था तो उसी समय पहुचे कि उनको गलाया है सर्पाइंच किसी काम से जल्दी से जाएंगे तुरांत आ जाएंगे मैं को मेरे को नहीं है टाइम मैं नहीं जाओंगा फ्लेल सिंग जो सर्पाइंच था वह नहीं उनका वा विधायक पती है तो मैं बोला मैं नहीं जाओंगा फिर वो चले गए फिर इसके बाद फिर आया फिर बोला वह बहुत जरूरी काम से बुलाया था थाई तो इसका नहीं सुन सकते हो तो इसको निरस्त करवाना है भारम जो इसमें सहयोगी हो सरपांच भरवाय हो तो ऐसे बोलके इसको निरस्त करवा देंगे तो एक रहेगा उन्हीं से बात कर आपको उठा के ले गया थे क्या करें हाँ तो उठा के ले गया तभी तो वहां थे रडुर में और घर ले आए किते दिन तक रखें हैं रात में फिर पूरा दिन रखे थी इधर उधर यहां से वहां फिर बारत दी तीन बजे रात को हम लोग भर में तरह का नेविंग एक जो मामना आए आपके बास यह है कि ग्राम पंचाय टिकूरी में तो सरपंच पत्किते दो आवेधन पत्र आये जिसमें से अभ्यरतिये किये हैं और एक दूसरे अभ्यरतिये तो कल संवीक्षा के दोरान जो है प्रस्तावक द्वारा एक शबत पत्र में आवेधन के पेश किया गया जिसमें उन्होंने कहा गया कि इनके हस्ताक्षर जो है जो आवेधन पत्र है शपत नाम निर्देशन जा और पर उन्हों नें हस्ताक्षर नहीं किया इसके संभादग में दिया जो इनके एप्यर्टी थे उनका अविदन पत्री निरश्त किया गया जिसके कारण जो तुसरे अप्यर्थी है वो निर्विरोध की स्थीति होगी लेकिन वेसे स्थीती में भी निर्वाचर नियमों के अनुसार यह है कि अगर इस तरह की कंडिशन होती है कि अगर समिक्षा में सभी फ़र्म निरस्थ हो जाए और कोई एक वेक्ति निर्विरोध हो जाता है तो ऐसे इस तिती में हम उस आदेश का पुनरिक्षन करवाते हैं सभी पुनरिक्षन होगा इस देम साब उसमें अपना निर्णय देगे कि मेरे द्वारा जो आदेश किया गया है वो गलत है यह सही अगर वह आदेश गलत मेरा आदेश गलत वो कर देते हैं तो फिर इनका फॉर्म जो है वह एकसेप्ट हो जाएगा अगर मेरा आदेश सही मान इतना निर्विरवत होगे देखते रहे हैं विंदिया टाइम्स बहुत बहुत धरनेवाद आपन कर दोपा प्रबर्बदाने कर शेदे एरने प्रफोर कोवा क्या रा 충 bald log